Welcome to the Success Classes Bijnor dear students. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना next topic inverting amplifier. Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। ये यूनिट ही पूरी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्कोरिंग यूनिट कही जाती है। इसमें बहुत अच्छे से, बहुत आसानी से बहुत अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हैं क्योंकि जो भी क्वेश्चन इसमें आते हैं बहुत सिंपल क्वेश्चन आते हैं। इसमें कुछ डेरिवेशंस हैं, सिक्स सेवन डेरिवेशंस के आसपास हम यहाँ पर पढ़ेंगे। उन डेरिवेशंस में एक डेरिवेशन एग्जाम में मिलता ही है या साथ में उनमें से किसी एक डेरिवेशन पे न्यूमेरिकल भी एग्जाम में मिल जाता है, ठीक है। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें। स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं invertingamplifier. इसमें हम बेसिकली क्या देखेंगे कि invertingamplifier का जो हमारा डेरिवेशन है वो हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं और बहुत इजी वे में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। बस आपको ध्यान से सुनते जाना है और देखते जाना है, ठीक है ना। नोट्स आपको वो telegram चैनल पे मिल जाएंगे, उसका लिंक मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से आप हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं अपने invertingamplifier को। स्टूडेंट्स, जो डेरिवेशन एग्जाम में पूछा जाता है या जो भी invertingamplifier या नॉन invertingamplifier या इसकी एप्लीकेशंस अगर हम बात करें op-amp की, जिसमें से हमारा यूनिटी गेन एम्पलीफायर या अदर एप्लीकेशंस में समिंग एम्पलीफायर, इंटीग्रेटर, डिफरेंशिएटर, जो भी आपके सिलेबस में है, उन सभी में हम जो invertingamplifier या जो एम्पलीफायर लेते हैं वो हम एम्पलीफायर क्लोज लूप लेते हैं। क्लोज लूप दैट मीन्स यहाँ पर हमारा एक फीडबैक रेसिस्टेंस हमारा हम यहाँ पर यूज़ करते हैं और जो ओपन लूप होता है उसमें ये फीडबैक रेसिस्टेंस यूज़ नहीं करते, ठीक है ना। तो एग्जाम में अगर invertingamplifier पूछे सिंपल या close loop invertingamplifier पूछे, दोनों में ही आपको यही सेम डेरिवेशन करना है। सेम अगर नॉन इन्वर्टिंग पूछता है तो जो नेक्स्ट वीडियो आएगी हमारी नॉन invertingamplifier की, तो जो उसमें डेरिवेशन होगा वही आपको करना है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात कर लें कि हमारा invertingamplifier एक्चुअल में होता क्या है, तो मैंने स्टार्टिंग में इससे पहली वीडियो में आपको बता दिया है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। पूरी Playlist का सेकंड ईयर की अलग है, फर्स्ट ईयर की अलग है, दोनों सब्जेक्ट, दोनों सब्जेक्टों की, तो उनमें आपको वीडियो मिल जाएंगी प्रीवियस वीडियोस, तो वहाँ से आप देख लेंगे। मैंने बताया था कि जो invertingamplifier होता है उसमें जो हमें आउटपुट मिलता है वो हमारा 180 डिग्री के फेज शिफ्ट में, फेस, फेज शिफ्ट पे मिलता है। यानी कि जो हमारा op-amp होता है जिसकी आईसी हम यूज़ करते हैं 741, उसमें जो हमारा इन्वर्टिंग टर्मिनल होता है वो नेगेटिव साइन से इंडिकेट किया जाता है। यहाँ पे जो पॉजिटिव या जो नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल होता है वो पॉजिटिव साइन से इंडिकेट किया जाता है। तो यहाँ पर invertingamplifier की बात हो रही है, तो हम जो इनपुट अप्लाई करने वाले हैं वो हम इन्वर्टिंग टर्मिनल यानी कि जो नेगेटिव वाला है उस पर अप्लाई करने वाले हैं। और जब हम इस पर नेगेटिव साइन वाले यानी कि इन्वर्टिंग टर्मिनल पे इनपुट आउटपुट इनपुट अप्लाई करते हैं तो जो हमें आउटपुट मिलता है वो 180 डिग्री के फेज शिफ्ट में मिलता है। यानी कि अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव मिलता है और नेगेटिव है तो पॉजिटिव मिलता है। तो यहाँ पर पहले देख लेते हैं कि invertingamplifier होता क्या है कि an op-amp circuit that produce an amplified output signal that is 180 degree out of phase with input signal. यानी कि कोई हमारा op-amp सर्किट जो प्रोड्यूस करे आउटपुट या एम्पलीफाइड आउटपुट प्रोड्यूस करता है और कितने 180 degree out of phase with input signal, यानी जो इनपुट सिग्नल है उसके 180 डिग्री आउट ऑफ फेस पर हमें एम्पलीफाइड आउटपुट अगर कोई सर्किट देता है तो वो हमारा invertingamplifier कहलाता है, ठीक है ना। चलिए बात कर लेते हैं इसके डेरिवेशन की। स्टूडेंट्स मैं देखो बिल्कुल सिंपल वे में आपको समझाऊँगा, ध्यान से सुनते चलें एक एक पॉइंट को। हमें जितने भी हम यहाँ पर इस यूनिट में टोटल डेरिवेशंस करने वाले हैं, सिक्स सेवन डेरिवेशन हम यहाँ पर पढ़ेंगे, तो जितने भी हमारे डेरिवेशंस होंगे उन डेरिवेशन में सब में यहाँ तक का जो पार्ट है, कहाँ तक का जो पार्ट है, ये लास्ट में जो यहाँ पर लिखा हुआ है ये वाला, ये यहाँ तक का जो पार्ट है सभी डेरिवेशन में आपको करना है, ठीक है। तो यानी कि ये यहाँ से लेके यहाँ तक का सारा जितने भी सारे डेरिवेशन है उन सारे डेरिवेशन में ये वाला पार्ट बिल्कुल कॉमन है, इसमें कोई चेंज नहीं है, बिल्कुल सेम एज it is हमें करना है। तो हमें क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, एक तो हमें डायग्राम बहुत अच्छे से बनाना है, सही से बनाना है। अगर डायग्राम में हमने गलती कर ली बनाने में, डायग्राम के अच्छे से प्रैक्टिस कर लें बना बना के, अगर डायग्राम में गलती होगी तो हमारे डेरिवेशन में गलती हो जाएगी, क्योंकि पूरा डेरिवेशन हमारा डायग्राम पर ही टिका हुआ है। और दूसरा, यहाँ तक डेरिवेशन सब में करना है, अगर किसी डेरिवेशन को बोल भी जाते हैं तो यहाँ तक जरूर प्रैक्टिस कर लें अच्छे से, यहाँ तक जरूर करके आएँ और डायग्राम जरूर बना के आएँ ताकि आपको कुछ मार्क्स मिल जाएँ। लेकिन अगर आपने डायग्राम सही से बनाया है और मेरी वीडियोस को ध्यान से देखा है तो आप डेरिवेशन को पूरा अच्छे से करके आएँगे, ठीक है। देखिए इसमें होता क्या है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, <clears throat> जो हमारा ओपन लूप op-amp होता है, यानी कि अगर हम ये फीडबैक ना लें, क्लोज लूप ना लें, तो जो ओपन लूप op-amp होता है, या सीधी सीधी बात करें हम, कोई भी सर्किट है, अगर सर्किट में अगर इनपुट पर वोल्टेज है और आउटपुट पर वोल्टेज है, तो अगर हम उसके गेन की बात करते हैं कि गेन क्या होगा, तो गेन को अगर हम सिंपली डिफाइन करें तो गेन क्या होता है, रेशियो होता है हमारा आउटपुट टू इनपुट, यानी कि आउटपुट और इनपुट का रेशियो होता है, यानी कि आउटपुट अपॉन इनपुट। अब इनपुट और आउटपुट पे वोल्टेज है तो output voltage upon input voltage हो जाएगा, तो वो हमारा वोल्टेज गेन कहलाएगा। अगर इनपुट पर और आउटपुट पर करंट है तो हमारा output current upon input current हो जाएगा, तो वो हमारा गेन करंट गेन कहलाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर हम op-amp की बात करें तो इनपुट पे क्या होता है वोल्टेज, और आउटपुट पे क्या मिलता है हमें वोल्टेज, ठीक है ना। <clears throat> तो ओपन लूप op-amp की बात करें तो ओपन लूप op-amp जो होता है हमारा, उसका जो आउटपुट होता है वो तो we not होता है, यानी कि वी आउटपुट होता है, और जो इनपुट होता है यानी कि जो इन दोनों टर्मिनल पे V one, non inverting terminal पे we one और जो इन्वर्टिंग टर्मिनल है उस पर we to voltage हमने मान लिया कि यहाँ पर वोल्टेज होंगी, तो उनका जो डिफरेंस होता है जिसको हम डिफरेंशियल वोल्टेज बोलते हैं वो इसका ओपन लूप का इनपुट होता है। तो हमने ये पहले प्रीवियस वीडियो में पढ़ भी रखा है कि कितना गेन होता है हमारा ओपन लूप op-amp का। तो वही हमारा हमने पढ़ा था सिंगल एंडेड इनपुट वाले में, जब हमने सिंगल एंडेड और डबल एंडेड पढ़े थे, सिंगल एंडेड में हमने इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग पढ़े थे और डबल एंडेड में कॉमन मोड और डिफरेंशियल मोड पढ़ा था। तो वहाँ पर हमने देखा था कि जो हमारे ये होते हैं तो जो गेन होता है ओपन लूप op-amp का, तो वो क्या होता है, या वोल्टेज गेन जिसको हम ए सी डिनोट करते हैं, तो output voltage upon V I D, यानी कि जो इस पर इनपुट वोल्टेज है, यानी कि डिफरेंशियल वोल्टेज है, ओपन लूप की बात करें तो, ठीक है।
अगर हम इसको देखें, जो ये वीआईडी होता है डिफरेंशियल वोल्टेज, ये वीआईडी कितना होता है, इन दोनों टर्मिनल पे जो वोल्टेज है उसका डिफरेंस, यानी कि V1 one minus V two, यानी कि नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे जो वोल्टेज है वो माइनस जो इन्वर्टिंग टर्मिनल पे वोल्टेज है वो, तो यानी कि V1 one minus we to, तो ये V1 one minus V two हो गया। डायग्राम को अच्छे से बना के प्रैक्टिस कर लेंगे, डायग्राम बहुत जरूरी है। कि यहाँ पर हमने op-amp यूज़ किया हुआ है, एक टर्मिनल जो नॉन इन्वर्टिंग है, इन्वर्टिंग में एक रेसिस्टेंस के बाद इनपुट वोल्टेज अप्लाई किया है और यहाँ पर एक फीडबैक रेसिस्टेंस हमने लगा रखा है, बाकी सर्किट सिंपल है एकदम, ठीक है ना। तो अब ये हमें पता है कि हमारा वीआईडी हो गया। अब ये जो वीआईडी की वैल्यू है, ये वाली वैल्यू हम यहाँ पर इस वीआईडी की जगह पर पुट कर देंगे, तो ए इक्वल्स टू कितना हो जाएगा हमारा V output upon V one minus V two. अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे, इसको इधर लेके जाएंगे और इसको इधर लेके आएंगे, तो यानी कि V one minus V two तो हमारा इधर आ गया है और वी आउटपुट अपॉन ए, यानी कि जो ए गेन था ये नीचे आ गया। अब जो ओपन लूप होता है हमारा, ओपन लूप op-amp होता है, उसका जो गेन होता है वो कितना होता है, हमने करेक्टरिस्टिक्स पढ़ रखी है प्रीवियस वीडियो में op-amp की। तो जो गेन होता है हमारा op-amp का वो कितना होता है आइडियली अगर हम देखें, हम जो डेरिवेशन करते हैं वो सर्किट को आइडियल कंसिडर करके चलते हैं, तो जो गेन की बात करें तो वो गेन कितना होता है हमारा, इनफाइनाइट होता है। तो गेन हमने यहाँ पर इनफाइनाइट हो गया। अब इनफाइनाइट से जब इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर क्या वैल्यू आएगी हमारी, जीरो, ठीक है ना। तो क्या वैल्यू हुई, V one minus V two equals to zero, यानी कि V one minus V two equals to zero. अब ये माइनस का इसको इधर ले जाएंगे तो V one equals to V two हो गया। तो ये कौन सी कंडीशन हो गई हमारी, वर्चुअल शॉर्ट कंडीशन हो गई, ठीक है ना। <clears throat> ये इतना डेरिवेशन मैंने तुम्हें प्रीवियस वीडियो में जो concept of virtual ground condition या कॉन्सेप्ट ऑफ वर्चुअल ग्राउंड मैंने आपको बताया है, उस वीडियो में भी आपको समझाया है। और यहाँ तक वर्चुअल ग्राउंड से पहले वाली एक, मतलब एक स्टेप पहले वाला स्टेप है वर्चुअल ग्राउंड से पहले वाला, क्योंकि वर्चुअल ग्राउंड हमारे सभी डेरिवेशन में नहीं बनेगा, लेकिन वर्चुअल शॉर्ट जो है यहाँ तक हमारा सभी डेरिवेशन में बनेगा, ठीक है। तो ये कंडीशन क्या होगी, V one equals to V two, यानी कि जो वी वन है वो वी टू के इक्वल हो गया। तो देखें तो वी टू पे तो हम वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं, एक्च, मतलब एक्चुअल में अगर हम देखें तो ये दोनों सेम नहीं है, डिफरेंट है, लेकिन हमने यहाँ पर क्या प्रूफ कर लिया, V one equals to V two, तो जो एक्चुअल में नहीं है लेकिन वर्चुअली है, तो इसलिए हम इसको वर्चुअल शॉर्ट कंडीशन बोल देते हैं। अब हम क्या देख रहे हैं, अब अगर हम सर्किट में देखें अपने यहाँ पर, तो सर्किट में हमने क्या देखा कि जो वी वन है, ये वी वन तो ग्राउंड से कनेक्ट है, तो यानी कि ये ग्राउंड से कनेक्ट है, तो इसका मतलब वी वन हमारा कितना होगा, जीरो होगा। तो यानी कि जो वी वन हमारा जीरो है, तो फिर उस केस में जब हमने ये वाली कंडीशन यहाँ पे ली V one equals to V two, तो अगर जब वी वन जीरो है तो हमारा फिर वी टू भी जीरो होगा। क्लियर होगी बात यहाँ पर। तो यानी कि V one equals to V two equals to zero, यानी कि जब वी वन जीरो तो हमारा वी टू भी जीरो, that means ये हमारी कंडीशन कौन सी है, वर्चुअल ग्राउंड कंडीशन है, यानी कि ग्राउंड ना होते हुए भी हमारे दोनों टर्मिनल क्या हैं, वर्चुअली शॉर्ट होके ग्राउंड हैं, यानी कि जीरो हैं, ठीक है। तो ये वर्चुअल ग्राउंड कंडीशन होगी। अब यहाँ तक की चीज़ें क्लियर है, अब आगे बात कर लेते हैं। अब हमें क्या करना है, एक ही स्टेप फॉलो करना है सभी डेरिवेशन में। वो स्टेप क्या है कि ये जो हमारा यहाँ पर पॉइंट है या यहाँ पर <coughs> ये यहाँ पर जो पॉइंट है, ये वाला, ये यहाँ पर ये, इस पॉइंट पर हम इसको नोड मान लेते हैं। नोड को कुछ भी डिनोट कर लो ए बी सी कुछ भी इसको हम मान सकते हैं। इस नोड पर हम इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट को देखते हुए यहाँ पर के सी एल अप्लाई कर देते हैं। इस पर अगर हम देखें तो यहाँ पर I one जो है वो इनकमिंग करंट है और यहाँ से जो ऊपर जा रही है वो आई टू है आउटगोइंग करंट है और यहाँ से I three इस डायरेक्शन में जाएगी जो कि हमारी ज़ीरो होगी, वो भी क्या होगी, हमारी आउटगोइंग करंट होगी। तो इनकमिंग करंट कौन सी, I one और आउटगोइंग करंट I one और I three है। <coughs> सॉरी, ठीक है ना। और ये I three zero क्यों है, क्योंकि जो हमारा इनपुट, जो हमारा op-amp होता है उसका जो इंटरनल रेसिस्टेंस होता है या इनपुट रेसिस्टेंस होता है, वो हमने आइडियल के केस में क्या पढ़ा था, उसकी करेक्टरिस्टिक में जो हमारा रेसिस्टेंस होता है इनपुट रेसिस्टेंस op-amp का, वो कितना होता है, इनफाइनाइट होता है। तो जब रेसिस्टेंस इनफाइनाइट होगा तो उसमें फ्लो होने वाली करंट कितनी हो जाएगी, ज़ीरो होगी। तभी तो रेसिस्टेंस अगर इनफाइनाइट है तो हमारा जो करंट वोल्टेज कितना भी हो, जो करंट होगा वो हमारा क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा। क्योंकि I equals to कितना होता है, we upon are होता है। वी कितना भी हो, आर हमारा इनफाइनाइट है तो इनफाइनाइट से जब डिवाइड करेंगे तो वो वैल्यू क्या आएगी यहाँ पर, ज़ीरो, ठीक है ना। तो अब हमारा यहाँ पर I one हम क्या करेंगे, इस पॉइंट पर के सी एल अप्लाई करेंगे। तो जो के सी एल अप्लाई करने के बाद इक्वेशन बनेगी, क्या इक्वेशन बनेगी यहाँ पर, I one equals to I two plus I three. I three हमारा, फिर हम क्या करेंगे, तीनों करंट को कैलकुलेट करेंगे और उस इक्वेशन में पुट कर देंगे और वहाँ से सॉल्व करके अपना गेन कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है ना। तो वन बाय वन देखते चलिए इसको मैं कैसे कैलकुलेट करता हूँ, अभी आगे मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है ना। अब देखो सबसे पहले बात करें I one की, ठीक है। तो ये I one की वैल्यू कहाँ से है, मैं इसी डायग्राम में पहले आपको समझा देता हूँ, फिर बाद में आपको दिखा दूंगा आगे, ठीक है ना। देखो क्या होगा कि I three तो हमारा जीरो हो गया, मैंने क्या बताया कि हम के सी एल अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर। तो के सी एल क्या होता है, the algebraic sum of incoming current is equal to the algebraic sum of outgoing current, ठीक है ना। तो इनकमिंग करंट तो I one है तो I one रहेगी और outgoing current I two plus I three, तो I three तो हमारा जीरो। अब I one कितना होगा, तो अब हमें I one calculate करने के लिए यहाँ पर के वी एल अप्लाई कर लेंगे। रेसिस्टेंस आर वन में हमें I one calculate करना है, तो I one equal to कितना होगा, यहाँ पर वोल्टेज कितना है we input और यहाँ पर वोल्टेज कितना है we to, तो V input minus V two upon resistance कितना है आर वन, तो V input minus V two upon R one हो जाएगा। ऐसी हम यहाँ पर जो इसमें आई टू करंट फ्लो हो रही है किसमें, आर एफ में, तो यहाँ पर जब हम कैलकुलेट करेंगे आई टू, तो आई टू कितना होगा, यहाँ पर वोल्टेज कितना है, डायरेक्शन देखेंगे, डायरेक्शन पे डिपेंड करता है ये। अगर करंट की डायरेक्शन यहाँ पर I one तो इधर है, अगर इधर की तरफ होती तो हम लेते फिर V two minus V one V input upon R one, लेकिन डायरेक्शन इधर है तो प्रीवियस वोल्टेज क्या हमारा, यानी कि ये वाला जो वोल्टेज है ये हमारा we input है और आगे जो वोल्टेज है वो कितना है we to, तो V one minus V two हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर देखें तो करंट की डायरेक्शन किधर है, आगे की तरफ, तो यानी कि we to है यहाँ पर, यहाँ पर वोल्टेज कितना है we not, तो या वी आउटपुट, आउटपुट वोल्टेज, तो V two minus V output upon R F हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ तक वैल्यू समझ में आ गई।
अब जब ये हमने यहाँ पर जो I one calculate करा I one कितना है हमारा V input minus V two upon R one तो ये we to तो हमारा ज़ीरो है, अभी हमने इस केस में देखा we to तो हमारा ज़ीरो है वर्चुअल ग्राउंड में। तो जब हम we to zero रख देंगे तो हमारा क्या बचेगा I one V input upon R one ऐसी सेम यहाँ पर क्या था V two minus V output upon R F तो अब we to तो हमारा ज़ीरो है तो we to तो हमने इसके अकॉर्डिंग देखा तो ज़ीरो रख दिया तो माइनस के V output upon R F बचेगा, ठीक है ना? अब ये वाली वैल्यू सारी जो है, जो इक्वेशन हमने बनाई थी उसमें पुट कर देंगे, अब मैं आगे दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है? अब हमें डायग्राम की नीड नहीं होगी, अब हम इसमें समझ जाएँगे। तो I one देखो मैंने बताया ना V input minus V two upon R one अब चूँकि we to हमारा ज़ीरो है तो हमारा I one कितना हो जाएगा V input minus zero upon R one तो यानी कि फाइनली अगर हम I one देखें तो I one equal to V input upon R one हमारा यहाँ पर सिंपल हो जाएगा, ठीक है ना? <clears throat> अब हमारा I one हमने कैलकुलेट कर लिया और ये वही करंट मतलब केसीएल अप्लाई किया हमने जिस नोड पे तो वहाँ पर जो हमारा ये करंट का इक्वेशन बना वो मैंने यहाँ पर दिखा दिया है। और I three हमारा ऑलमोस्ट इक्वल्स टू ज़ीरो है, क्योंकि जो हमारा आइडियल op-amp होता है वो उसका इनपुट इंपिडेंस या इनपुट रेसिस्टेंस कितना होता है, इनफाइनाइट होता है, ठीक है ना? <clears throat> ठीक है तो ये वाली वैल्यू यहाँ पर आ गई। अब बस हमें I three हमने कैलकुलेट कर लिया, मतलब पता है जीरो, I one हमने कैलकुलेट कर लिया V input upon R one, और आई टू मैंने अभी बताया था तो उसको भी कैलकुलेट कर लेते हैं। तो जब हम आई टू कैलकुलेट करेंगे, इसमें वैल्यू पुट गई तो I one equal to I two हो गया, ये तो हमारा मतलब ये वाली इक्वेशन में जब इसको जीरो रखा तो I one equal to I two हो गया, I one equal to I two, तो I one हमने ये कैलकुलेट करा तो I one ये है तो आई टू के इक्वल भी यही हो जाएगी value V input upon R one. लेकिन अगर हम आई टू कैलकुलेट करें तो आई टू कैलकुलेट करने का यहाँ पर मैंने दूसरा तरीका बताया, लेकिन सिंपल आप क्या देखेंगे, वही तरीका देखेंगे कि आई टू जो होगा हमारा, आई टू वो मैंने क्या बताया था, सिंपली वही वैल्यू कैलकुलेट होके आएगी, तो वही हमें यहाँ पर देख लेनी है। तो क्या कैलकुलेट होके आएगी, आई टू इक्वल्स टू क्या बनेगा हमारा, V two minus V naught या V output upon R F, ठीक है ना, ये वाली वैल्यू बनेगी, ठीक है। अब ये हमारा we to तो ज़ीरो है तो माइनस के V output upon R F हमारा आई टू यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है ना। <clears throat> यहाँ पर देखें V two equals to I two into R F plus V output, तो ये मैंने सिंपल वे बताया आपको, चाहे तो आप इस स्टेप के थ्रू भी जा सकते हैं या आप इस स्टेप के थ्रू भी आई टू कैलकुलेट कर लेंगे, और ये आई टू वाली वैल्यू जो है ना यहाँ पर इस इक्वेशन में यहाँ पर पुट कर देंगे, और I one वाली जो वैल्यू है इस इक्वेशन में यहाँ पर पुट कर देंगे, तो वैसे भी आपका सिंपल क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। क्लियर होगी बात यहाँ तक। यहाँ पर इसमें क्या दिखा रखा है, इस वाले स्टेप्स में क्या है कि V two equals to I two into R F plus V output, यानी कि यहाँ पर हमने we to cal we to जो वोल्टेज सोर्स हो गया इक्वल्स टू कितना हो गया, ये I two into R F voltage हो गया प्लस वी आउटपुट हो गया। तो यहाँ से अगर हम वी आउटपुट देखें तो V output equals to V two, यानी कि ये we to है और ये I two plus I two into R F जो इधर प्लस का इधर जाके माइनस का हो गया। अब we to हमारा तो जीरो है, we to हमने प्रूफ कर रखा है पीछे, तो we to की जगह पर जीरो रख दिया, यहाँ पर ये जीरो आ गया, तो V output equals to minus I two R F आ गया। तो यानी कि यहाँ से जब हम देखें तो आई टू कितना हो जाएगा, माइनस के V output upon R F, और यही मैंने आपको यहाँ पर बताया है। और आई टू हमने ले, लेकिन हमने आई टू यहाँ पर क्या देख रखा है, ये देख रखा है, तो दोनों को इक्वल रख देंगे, यहाँ पर दोनों को इक्वल रख देंगे। अभी हमने यहाँ पर आई टू हमने देखा तो आई टू हमारा V input upon R one है, क्योंकि I one equal to I two है।
और आई टू हमने यहाँ पर क्या कैलकुलेट कर लिया? V output upon R F minus के। तो दोनों आई टू को हम इक्वल रख देंगे, या बस सीधा सीधा क्या है, इन सारे स्टेप्स को यहाँ से यहाँ तक छोड़ें। इतना यहाँ पर इन स्टेप्स में जाने की ज़रूरत नहीं है, बस सीधा ये लिखेंगे आई टू हमारे डायग्राम से और आई वन हमारा ये आगे डायग्राम से। अब ये आई वन की वैल्यू और आई टू की वैल्यू इस इक्वेशन में यहाँ पर पुट कर दो आई वन और आई टू तो दोनों को इक्वल रख देंगे तो V input upon R one यहाँ पर इक्वल्स टू माइनस के वी नॉट या V output upon R F ठीक है ना? तो यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं, दोनों को जब हमने इक्वल रखा तो हमारी फाइनली आउटपुट वोल्टेज क्या बन गया यहाँ पर? V naught equals to V input minus के V input R F upon R one अब ये वी इनपुट है, इसको इधर डिवाइड में ले आएँगे तो V output upon V input equals to minus के R F upon R one तो ये हमारा जो होता है output upon input output voltage upon input voltage ये क्लोज लूप का गेन होता है। तो इसी को हम गेन को ए एफ़ से डिनोट कर देते हैं। तो जो invertingamplifier होता है, उसका जो गेन होता है A F is to minus के R F upon R one होता है। इस फॉर्मूले को आपको याद भी रखना है न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ़ व्यू से। जो हम आगे न्यूमेरिकल्स करेंगे तो न्यूमेरिकल्स में फॉर्मूला यूज़ होगा। तो सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो हमारा invertingamplifier होता है, उसका गेन कितना होता है? तो माइनस के R F upon R one यानी कि आर एफ़ क्या है? फीडबैक रेसिस्टेंस और आर वन क्या है? जहाँ इनपुट पे हमने जो रेसिस्टेंस यूज़ किया हुआ है, ठीक है ना? तो आई होप स्टूडेंट्स ये आपको वीडियो पसंद आया होगा और ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा अच्छे से। कोई भी डाउट होता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ, मैं उसको सॉल्व करूँगा अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए आज के लिए इतना ही काफ़ी, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फिर। ओके।